हेलो भाई लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल FANTASY DOORDARSHAN ऑफिशियल में। चलिए इस चैनल पर वापस हम बात करते हैं जिम्बाब्वे वर्सेस बांग्लादेश का जो टी ट्वेंटी मैच है, बहुत ही ज़्यादा खास है भाई। आज का जो ये मैच है बहुत ही ज़्यादा खास है। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे क्या हमारी कोई भी न्यू वीडियो आएगी सबसे पहले अपडेट आपको मिल जाएगा। जिस प्रकार मैं इसको शेयर का ऑप्शन को आपको क्लिक करके दिखा रहा हूँ, उसी प्रकार आपको नीचे मिल जाएगा। नीचे शेयर का ऑप्शन रहेगा, उस पर क्लिक करके आप अपने किसी भी फ्रेंड को इस वीडियो को सेंड कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करना बहुत ही आसान है, लाइक के बटन पर क्लिक कीजिए, तुरंत लाइक हो जाएगा। सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करने से क्या है, हमारी कोई भी न्यू वीडियो आएगी सबसे पहले अपडेट आपको मिल जाएगा। हर वीडियो कवर करते हैं अपन, तो कोशिश करते हैं जिस मैच में हमारी अच्छी खासी विनिंग्स हो सिर्फ हम वही मैचेस कवर करें आप लोग के लिए, तो हम वही कवर करते हैं। इसलिए माफ़ करिएगा कुछ मैचेस की टीम हम नहीं दे पाते हैं क्योंकि वो मैच रिस्की रहता है, जिसकी वजह से हम टीम नहीं दे पाते हैं। चलिए बिना कुछ देर के हुए अब बात करते हैं मैच की। तो मैच की बात करो यार, उससे पहले मैं आपको बता दूँ लाइक टारगेट हमने इसमें 200 प्लस का रखा है, तो प्लीज़ इस लाइक के टारगेट को कंप्लीट कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप चाहे तो सर्च भी कर सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन से सीधा जाकर हमारे चैनल पर जुड़ सकते हैं। सर्च करने के लिए आपको क्या सर्च करना पड़ेगा, एक मिनट में आपको बता देता हूँ। आपको अपने टेलीग्राम पे आ जाना है। टेलीग्राम पे आने के बाद यहाँ सर्च के बार पे क्लिक करना है। सर्च के बार पे क्लिक करने के बाद लिखना है FANTASY DOORDARSHAN ऑफिशियल। यहाँ पर डालेंगे FANTASY DOORDARSHAN ऑफिशियल, जैसे आप इतना खाली लिख देंगे बस ना, आपको ज्वाइन का नीचे इसके ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको ज्वाइन का ऑप्शन आएगा, ज्वाइन पे क्लिक करके आप सक्सेसफुली हमारे चैनल पर ज्वाइन हो सकते हो। हम हमेशा अपनी इस चैनल पर जिस, जिसकी टीम भेजते हैं उसकी अच्छी खासी आपको नॉलेज वगैरह प्रोवाइड करते हैं, तो प्लीज़ जाकर जुड़ जाएगा चैनल पर, अच्छी खासी विनिंग्स होगी आपकी। चलिए ठीक है, बात करते हैं मैच की। अब आपको मैं यहाँ एस टू एस रिकॉर्ड के बारे में बता दूँ यार, एस टू एस रिकॉर्ड इनका पाँच मैच जो इनके बीच हुआ था यार, बांग्लादेश यहाँ पर सभी मैच जीत गया था, जबकि जिम्बाब्वे एक भी मैच नहीं जीत पाया था। बांग्लादेश लास्ट वाला मैच जो किया था जिम्बाब्वे के अगेंस्ट में, तो तीन विकेट से यहाँ पर जिम्बाब्वे को हरा दिया था बांग्लादेश ने। आ, यहाँ पर पाँच बॉल बच गए थे। साकिब अल हसन अच्छा खासे टॉप स्कोरर बने थे और शरीफुल इस्लाम ने चार विकेट लिया था यहाँ पर लास्ट मैच में, तो आपको ये चीज़ पता ही होगा। और लास्ट मैच का इनका स्टैट्स बता दूं यार, जिम्बाब्वे वर्सेस बांग्लादेश का, तो जिम्बाब्वे का आप देख सकते हो loss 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 loss, Bangladesh का देख सकते हो विन विन विन, फिर लॉस फिर विन, तो मतलब लगातार बांग्लादेश जीते हुए आ रहा है। तो आपको किसके फेवर में ज़्यादातर टीम बनाना है, बांग्लादेश के फेवर में। लेकिन मैं नहीं बोलूँगा आपको जिम्बाब्वे के टीम्स को आप मतलब जिम्बाब्वे के प्लेयर्स में से आपको सभी प्लेयर्स को ड्रॉप कर देना है, ज़्यादातर आपको बांग्लादेश से रखना है, ऐसा मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। आपको जिम्बाब्वे की तरफ से भी रखना है क्योंकि बहुत सारे ऐसे प्लेयर हैं जिम्बाब्वे की तरफ से जो कई तगड़ा है, तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। मतलब आपको दोनों टीम की तरफ से बैलेंस टीम बनाकर रखना है, ठीक है। ऐसा कमेंट कर दीजिएगा, हम आपके लिए टीम बनाने की एक नई वीडियो डाल देंगे जिसमें अपन डेली dream11 पर कैसे टीम बनाते हैं, किस कॉम्बिनेशन से, अगर कैसा भी मैच हो उसमें किस कॉम्बिनेशन से टीम बनाया जाए, ये सब हम आपको बता देंगे उस वीडियो में। तो आपको क्या करना है, बस टेलीग्राम पे हमारे जाकर जुड़ जाना है, वहाँ पर आपको कमेंट कर देना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे कमेंट का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करके आपको कमेंट कर देना है, भाई हमें कॉम्बिनेशन वाले टीम की वीडियो चाहिए, बस आपको ये लिख देना, अपन उस पर उस पर एक वीडियो क्रिएट कर देंगे, तो क्या है आपको थोड़ा सा आसानी हो जाएगा। अब यहाँ जीतने की चांस आप देख सकते हो चौबीस परसेंट है जिम्बाब्वे की, जबकि बांग्लादेश की पचहत्तर परसेंट है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो हरारे क्रिकेट क्लब का स्टेडियम है, ये बहुत ही ज़्यादा खास है, जनरली बैटिंग के लिए फ्रेंडली है। यहाँ पर थोड़ी सी मॉइस्चर आ जाती है, मतलब ड्यू फैक्टर आ जाता है, वेदर कंडीशन सीमर्स मतलब फास्ट बॉलर के फॉर्म में है, तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। अब प्रेडिक्टर प्लेइंग इलेवन की बात कर लो यार, तो एक मिनट आपको एक और चीज़ बता दूं, जिम्बाब्वे की तरफ से ओपनिंग कभी कभी टीम मुज़रबानी करते हैं या फिर आपका टी एक तो नाम है कम कार्वे ऐसा करके कुछ प्लेयर है वो ओपनिंग करते हैं कभी कभी, तो ये बात को भी आपको इग्नोर नहीं करना है। सेकंड डाउन पे उनके साथ आते हैं डब्लू मैडबेरा या फिर ब्रैडम टेलर आ जाते हैं, ठीक है। थर्ड नंबर पे आते हैं टी मुज़रबानी, फोर्थ नंबर पे आते हैं सी एरविन या फिर डब्लू मैदावीरा, फिर फिफ्थ नंबर पे आर बिरला आ जाते हैं, सिक्स नंबर पे सीन विलियम्स, सेवन नंबर पे आर चकवका, नौवें नंबर पे डब्लू मसाकडजा, दसवें नंबर पे आर नगारवा और ग्यारहवें नंबर पे ब्लेसिंग मुज़रबानी। तो भाई कुछ इस प्रकार से इनका जिम्बाब्वे का लाइनअप रहता है। आपको मे बी लाइनअप से क्लियर हो गया होगा। अब इनके प्लेयर्स का एक एक प्लेयर्स का स्टैट्स मैं आपको बता दूं। सिकंदर रजा का स्टैट देख सकते हो, ये थर्ड नंबर पे कभी कभी आते हैं, कभी फोर्थ नंबर पे भी आ जाते हैं। तीस रन है प्लस एक विकेट है। ब्रैंडम टेलर सत्तर है, डब्लू मैदावीरा यहाँ पर पैंसठ है प्लस एक विकेट है। तंडई चैटरा है, इनका भी यार बैटिंग लाइनअप कोई फिक्स नहीं है, कभी फोर्थ नंबर पे भेजते हैं इनको, कभी ये सेकंड मतलब एक प्लेयर के साथ ही आ जाते हैं, जो ओपनिंग करता है ओपनिंग ओपनर के साथ आ जाते हैं ये कभी कभी। तो ये बात को भी आपको बिल्कुल नहीं भूलना है, मतलब कप्तान के ऊपर है वो कब किसको भेज दे, कोई फिक्स नहीं है। जब ये टॉस होता है तभी अनाउंस होता है लाइनअप। तो अपने टेलीग्राम पे जुड़ जाएगा, अपना लाइनअप वगैरह सब प्रोवाइड करेंगे आज से। सिक्स नंबर पे आते हैं आर चकवका, सेवन नंबर पे ब्लेसिंग मुज़रबानी जो सबसे लास्ट में आते हैं बैटिंग करने, डी मेयर्स आ जाते हैं। इनका भी इनका पाँचवें छठवें नंबर पे फिक्स है बैटिंग करना, यदि खेलते हैं तो पाँचवें छठवें नंबर पे बैटिंग करने जरूर दिख जाएंगे आपको। टी खुमाकवे है, ये कभी कभी ओपनिंग करने आ जाते हैं, तो ये बात को भी ध्यान में रखना है आपको, ओपनिंग करने आते हैं जिसके कारण कभी कभी इनका विकेट भी चले जाता है। तो एल जोंगवे है आपके सबसे बेस्ट प्लेयर है, विकेट कीपर विकेट का काम करते हैं, अच्छे से बॉलिंग वगैरह कर लेते हैं जिसमें अच्छा खासा विकेट ले जाते हैं। ग्यारहवें नंबर पे है रिचार्ड नगारवा, आपको बता चुका हूँ रिचार्ड नगारवा दसवें नंबर पे बैटिंग करने आते हैं, बहुत रेयर चांस है इनका बैटिंग करने का, बट बॉलिंग में इनको चांस मिल जाता है। अब मैं आपको डेथ बॉलर बता दूं यार, जिम्बाब्वे की तरफ से डेथ बॉलर कौन कौन से हैं। अब डेथ बॉलर आप देख सकते हो जिम्बाब्वे की तरफ से कौन कौन से हैं। फर्स्ट नंबर पे आते हैं डब्लू मसाकड़जा का, तीन ओवर मिलता है भाई इनको अच्छा खासा, कभी कभी बॉलिंग कर जाते हैं, विकेट वगैरह ले जाते हैं, कभी कभी बॉलिंग इनको नहीं मिलता उतना अच्छा खासा। सेकंड नंबर पे आते हैं ब्लेसिंग मुज़रबानी, चार ओवर प्रॉपर डालते हैं अपने स्पेल के और विकेट वगैरह तो ले जाते हैं। ब्लेसिंग मुज़रबानी के बारे में मुझे बताने की ज़्यादा आपको ज़रूरत ही नहीं होगी। थर्ड नंबर पे आते हैं आर नगारवा, चार ओवर अपने स्पेल के प्रॉपर डालते हैं और अच्छे खासे हैं। दसवें नंबर पे बैटिंग करने आते हैं, लेकिन आपको बॉलिंग में तीसरे नंबर पे उतरते हुए दिख सकते हैं। चार ओवर उनको प्रॉपर मिलता है डालने के लिए। एल जोंगवे है, इनको भी कभी कभी चार ओवर मिल जाता है, लेकिन बाकी तीन ओवर फिक्स है, इनको मिलेगा ही मिलेगा। आठवें नंबर पर बैटिंग करने आते हैं।
और एल जोंगवे का बात करूँ यार, चौथे नंबर पे बॉलिंग करने आते हैं। फिफ्थ नंबर पे आते हैं डब्ल्यू मेदावीरा, इनकी बात करूँ यार पाँचवें नंबर पे ये बॉलिंग करने आते हैं, दो ओवर मिलता है इनको, कभी कभी तीन ओवर भी मिल जाता है। लेकिन मेदावीरा का मैं आपको बता दूँ यार, बैटिंग करने ये चौथे नंबर पे आते हैं, जबकि बॉलिंग करने पाँचवें नंबर पे उतरते हैं। डेथ में आता है, मतलब ये सभी प्लेयर आपको डेथ में बॉलिंग करते दिख जाएंगे। आर बल का बात करूँ यार, तीन ओवर इनको मिलता है और ये पाँचवें नंबर पे बैटिंग करने आते हैं, तीन ओवर अपने स्पेल के प्रॉपर डालते हैं। सीन विलियम्स को एक ओवर मिलता है, ये कप्तान है टीम के, कभी कदाब आ जाते हैं बॉलिंग करने, नहीं तो नहीं आते। डब्ल्यू मेदावीरा को चार ओवर दे देते हैं, तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। अब अपन बांग्लादेश के प्लेयर्स की बात कर लीजिए, बांग्लादेश के प्लेयर्स का क्या रिकॉर्ड है, कौन पहले ओपनिंग करता है, कौन थर्ड नंबर पे आता है, कौन सेकंड नंबर पे आता है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट नंबर पे आते हैं मोहम्मद नईम, जिनकी बात करूँ मैं बहुत ही अच्छा खासा रिकॉर्ड है उनका भी। सेकंड नंबर पे लीटन दास आ जाते हैं, थर्ड नंबर पे सौम्या सरकार, फोर्थ नंबर पे मिथुन एम मिथुन आ जाते हैं और फिफ्थ नंबर पे आ जाते हैं महमूदुल्लाह आपके। फिर उसके बाद सिक्स नंबर पे आते हैं अकील हुसैन, सेवन नंबर पे आते हैं मेहंदी हसन आपके, आठवें नंबर पे एम सैफुद्दीन, नौवें नंबर पे सैदुल इस्लाम, दसवें नंबर पे आपके नईम अहमद आ जाते हैं, फिर तस्कीन अहमद यदि खेलते हैं तो ग्यारहवें नंबर पे आते हैं। तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। बॉलिंग की तरफ से बता दूं, उससे पहले मैं आपको इन बांग्लादेश के प्लेयर्स का स्टैट्स के बारे में बता दूं। लीटन दास का देख सकते हो एक सौ तेईस रन है, मेहंदी हसन एक विकेट बत्तीस रन, लास्ट मैच में भी इन्होंने कुछ विकेट लिया था, तो ये एक नहीं, ये समझिए फोर विकेट है। आ, लास्ट मैच में इन्होंने तीन विकेट लिया था, तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। साकिब अल हुसैन का सात नहीं, यहाँ पर नौ हो जाएगा, माफ़ करिएगा थोड़ा सा चेंजेस नहीं हो पाया था। नौ नौ विकेट हो गया है साकिब अल हसन का टोटल, एक सौ पंद्रह रन है टोटल। तमीम इकबाल का बात करूँ यार, तमीम इकबाल भी आपके लिए बहुत ही अच्छे प्लेयर है, यदि खेलते तो बहुत ही ज़्यादा खास प्लेयर हैं आपके लिए। एक बार फॉर्म में आ गए तो इनको रोकना बहुत ही नामुमकिन के बराबर हो जाता है। पाँचवें नंबर पे आते हैं मोहम्मद मिथुन, इक्कीस रन दे चुके हैं और बैटिंग करने आते हैं ये चौथे नंबर पे। सिक्स नंबर पे आते हैं अफीफ हुसैन। अफीफ हुसैन का बात करूँ यार, छठवें नंबर पे बैटिंग करने आते हैं, साठ रन दे चुके हैं, विकेट वगैरह लेते हुए मुझे तो नहीं नजर आया, बाकी इनका पता नहीं। सातवें नंबर पे आते हैं तस्कीन अहमद, विकेट लेने में माहिर प्लेयर है एकदम, बॉलिंग में आपको बहुत ही अच्छा खासा स्कोर करके दे सकते हैं। आठवें नंबर पे एम सैफुद्दीन आते हैं यार, छत्तीस रन है और दो विकेट है। सैफुद्दीन का मैं आठवें नंबर पे ही बैटिंग देखा हूँ, तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। नौवें नंबर पर आते हैं महमूदुल्लाह, जो आपके पाँचवें नंबर पर आते हैं, कभी कभी कप्तानी का भी रोल अदा कर देते हैं और जिस दिन कप्तानी का रोल अदा करते हैं उस दिन ये अच्छा खासा स्कोर का आपको करके दे सकते हैं। दसवें नंबर पर आते हैं मुसादिक हुसैन, दस रन दे चुके हैं, विकेट वगैरह एक भी नहीं लिए हैं। मुसादिक हुसैन की बात करूँ यार, सातवें नंबर पे बैटिंग करने आते हैं, कोई विशेष इनका परफॉर्मेंस नहीं है मेरे ख्याल से, तो इनको आप ड्रॉप कर सकते हो। ग्यारहवें नंबर पर शरीफुल इस्लाम आ जाते हैं, विकेट लेने में सबसे माहिर प्लेयर हैं शरीफुल इस्लाम। मुसादिक हुसैन को भी आप ट्राई कर सकते हो एक आध जीएल में एज अ कप्तान ट्राई कीजिएगा, क्योंकि यदि ये चलता है बंदा तो एक बार में पाँच विकेट लेते हुए नजर आएगा आपको। अब मैं आपको इसके डेथ बॉलर के बारे में बता दूं, फिर उसके बाद बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टनशिप की बात कर ली जाएगी। तो यहाँ पर नूर अहम, नईम अहमद आ जाते हैं, चार ओवर अपने स्पेल के प्रॉपर डालते हैं, अच्छे खासे बॉलर हैं। और सेकंड नंबर पे एम सैफुद्दीन आ जाते हैं, इनको भी चार ओवर मिल जाता है। सैदुल इस्लाम को भी चार ओवर मिलता है, मुशफ़िकुर रहमान को भी मिलता है चार ओवर।
मेहंदी हसन को भी चार ओवर अपने स्पेल के प्रॉपर मिलते हैं, तस्किन अहमद को भी अपने स्पेल के प्रॉपर चार ओवर कंप्लीट मिलते हैं। कभी कभार क्या होता है यार, इनके ओपनर्स ही मतलब वो रन को बीट कर देते हैं तो इनको ओवर वगैरह कम मिलता है। जैसे मान लो बांग्लादेश और जिम्बाब्वे के बीच मैच है, जिम्बाब्वे पहले खेल रहा है, ठीक है, तो क्या किया यहाँ नहीं पहले, हाँ जिम्बाब्वे पहले खेल रहा है, ठीक है। अब क्या हुआ बैटिंग में मान लो जिम्बाब्वे के प्लेयर्स ऑल आउट हो गए, ठीक है, दस ही ओवर में ख़त्म हो गया मैच और रन का टारगेट इनको ज़्यादा नहीं मिला, तो क्या है इनका नीचे के प्लेयर्स को बैटिंग करने नहीं मिलता है। तो ये बहुत ज़्यादा फैक्टर है जो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है अपने टीम बनाने के समय। तो ये एक बात का ध्यान रखिएगा, लाइनअप पे हमेशा विश्वास करिएगा। बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन का ऑप्शन बताऊं तो फर्स्ट नंबर पे ब्रैडम टेलर है, सेकंड नंबर पे रेगिस चकवका है, थर्ड नंबर पे लूक जंगवे है, फोर्थ नंबर पे मैदावीरा है आपके, पाँचवें नंबर पे साकिब अल हसन है सबसे टॉप प्लेयर, सिक्स नंबर पे लिटन दास है, वाइस कैप्टन कप्तान का ऑप्शन आप इन्हें दे सकते हैं जिनका मैं नाम ले रहा हूँ, मुसा मोहम्मद सैफुद्दीन, फिर आठवें नंबर पे तमीम इकबाल। तो भाई कुछ इस प्रकार से इनका प्लेइंग इलेवन है। बेस्ट कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन दे दिया, डेथ में कौन बॉलिंग करता है उनके बारे में बता दिया, इनका प्लेइंग इलेवन लाइनअप क्या है प्रॉपर वो बता दिया हूँ मैं आपको, कौन कितना ओवर बॉलिंग करेगा ये भी मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ, कौन बेस्ट है कौन नहीं है ये भी मैं आपको क्लियर कर चुका हूँ। अब अपन फाइनल अपने टीम पर जाते हैं। वीडियो की इन्फॉर्मेशन यदि आपको अच्छी लगी हो यार तो प्लीज़ एक लाइक तो बनता है, एक कमेंट भी बनता है, शेयर भी कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स को, बेल आइकन को प्रेस करके वीडियो को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। चलिए अब अपना टीम दिखा देता हूँ मैं आपको। तो भाई लोग आप लोग हमारे dream11 के स्क्रीन पर आ चुके हो। अब जिम्बाब्वे वर्सेस बांग्लादेश का ये जो टीम है इसमें मैंने फोर सेवन का कॉम्बिनेशन बैठाया है। आप देख सकते हो फोर सेवन का कॉम्बिनेशन किसको बोलते हैं। मैंने दो प्लेयर को यहाँ पर रखा है, दो बॉलर को रखा है। मुझे लगता है जोंगबे और मजूरबानी ही सिर्फ अच्छे खासे बॉलिंग कर सकेंगे इसमें। और बैटिंग सेक्शन से मैंने मैदावीरा को रखा है जो आते हैं आपके पाँचवें नंबर पर बैटिंग करने के लिए। कभी कभी इनको दूसरे नंबर पे भी प्रमोट कर दिया जाता है, तो ये बात को ध्यान में रखिएगा। चौथे नंबर पे बैटिंग करने आते हैं। चकवका की बात करूँ यार, बहुत नीचे बैटिंग करने आते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से अच्छे प्लेयर बन सकते हैं आपके लिए, क्योंकि इनका रिकॉर्ड मुझे अच्छा बोल रहा है। चाहे तो आप ड्रॉप कर सकते हो चकबका को, आप चकबका की जगह किसी और प्लेयर को ट्राई कर सकते हो। फॉर एग्जांपल आप इस पे सिलेक्शन पे मत जाइएगा, आप चाहे तो इसके मैं बेस्ट प्लेयर का आपको बता दूं यार, इधर से आप मेयर्स को ट्राई कर सकते हो या फिर बुल को ट्राई कर सकते हो। और अगर बॉलर में आपको ट्राई करना चाहो यार, क्रेडिट इशू आ रहा है मुझे, जिसके कारण मुझे चकबका को ही रखना पड़ा था, लेकिन आप टीम मूसा मुसाकाड़ा को भी ट्राई कर सकते हो, बहुत ही बेस्ट प्लेयर है, अच्छे खासे प्लेयर हैं, आपको अच्छा खासा रन करके दे सकते हैं। छठवें नंबर पे बैटिंग करने आ जाते हैं कभी कभी। तो मेरे ख्याल से कुछ इस प्रकार का मेरा फाइनल टीम रहेगा। बाकी फाइनल टीम मैं आपको टेलीग्राम पे ही प्रोवाइड करूंगा, तो इसको फाइनल मत समझिएगा। फाइनल टीम देखने के लिए एटलीस्ट आपको टेलीग्राम तो ज्वाइन करना ही पड़ेगा यार, तो प्लीज़ टेलीग्राम पर जाकर जुड़ जाइएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक गिवन है, या फिर आप जाकर सर्च कर सकते हो। वीडियो में मैंने बताया कैसे सर्च करना है आपको। ठीक है गाइस, मिलते हैं फिर हमारे नेक्स्ट वीडियो में नए एनालिसिस के साथ।